Hello everyone, this is Ajay Shukla, faculty of English language at Target with Alok. Students, आज के इस पर्टिकुलर सेशन में हम कवर करेंगे एक बेहतरीन और शानदार टॉपिक जिसका नाम है प्रीपोजिशन। अब प्रीपोजिशन इतना वाइटल रोल प्ले करता है न केवल आपके एन टी ए, एम टी एस के एग्जाम में, बल्कि एम टी एस के अलावा ये सी एच एस एल में बहुत ही ज़्यादा वाइटल रोल प्ले करता है। साथ ही साथ सी पी एस आई को आप ले लीजिए, सी जी एल को ले लीजिए, मतलब आप हर एग्जाम को अगर देखेंगे तो ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक बन जाता है। इससे अगर क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चन जनरली थ्री वैरायटीज़ के बनते हैं। पहला जो होता है वो फिल इन द ब्लैंक से, इसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होते हैं किसी भी एग्जाम में आप उठा के देखेंगे तो इसके क्वेश्चंस ज़्यादा होंगे। फिर उसी तरीके से स्पॉटिंग एरर से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं और साथ ही साथ नेक्स्ट की बात करें तो सेंटेंस इंप्रूवमेंट से भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक होता है। हाँ, जैसे अगर आप सी एच एस एल को ले लेते हैं या फिर सी जी एल मेंस को ले लेते हैं तो उसमें क्लोज टेस्ट जो टॉपिक होता है, क्लोज टेस्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस प्रीपोजिशन से पूछे जाते हैं। लेकिन आपका चूंकि ये एम टी एस का है तो एम टी एस की अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस बनेंगे वो आपके फिल इन द ब्लैंक से बनेंगे और साथ ही साथ आपके स्पॉटिंग एरर से क्वेश्चंस बनेंगे। तो आइए इस ब्यूटीफुल सेशन की शुरुआत करते हैं। एक एक प्रीपोजिशन को इस तरीके से हम समझेंगे कि आपको किसी भी प्रकार के डाउट्स या कंफ्यूजन बिल्कुल ना बचे। तो आइए शुरुआत करते हैं। अब प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन, ठीक है, हाँ, प्रीपोजिशन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले समझते हैं कि प्रीपोजिशन होता क्या है। देखिए, प्रीपोजिशन की अगर हम बात करेंगे तो ये एक्चुअल में किसी भी सेंटेंस में यूज होकर के रिलेशन को बताने का काम करता है, ठीक है। मतलब ये किसी भी सेंटेंस में जब भी आप यूज करेंगे प्रीपोजिशन का तो इसका एक्चुअल में जो काम होगा वो रिलेशन बताना होगा। अब प्रश्न बनता है कि सर रिलेशन किसके साथ बताएगा, तो इन जनरल अगर हम ब्रॉडर सेंस में बात करें तो जो प्रीपोजिशन होता है वो किसी नाउन या प्रोनाउन के साथ होता है। यानी इसके यूजेस की अगर हम बात करें तो इसका यूज़ किसी भी नाउन या प्रोनाउन के पहले होता है और इस नाउन या प्रोनाउन का रिलेशन, ध्यान से समझिएगा, इस नाउन या प्रोनाउन का जो रिलेशन होगा सेंटेंस में मौजूद किसी अन्य नाउन के साथ, किसी अन्य प्रोनाउन के साथ, ठीक है, किसी अन्य वर्ब के साथ, किसी अन्य एडजेक्टिव के साथ, ठीक, एडजेक्टिव के साथ बताने का काम करता है, है ना, एक्सेट्रा मैंने लिख दिया। मतलब अगर आप प्रॉपर तरीके से समझेंगे तो ये रिलेशन बताने का काम करेगा। दूसरा, अगर आप इसके पोजीशन की बात करेंगे तो जनरली क्या होता है, इसका जो यूज़ किया जाएगा वो किसी नाउन या प्रोनाउन के साथ होना चाहिए। दूसरा, उस नाउन या प्रोनाउन का रिलेशन होगा वो सेंटेंस में मौजूद किसी अन्य नाउन या प्रोनाउन या फिर वर्ब या एडजेक्टिव इत्यादि से बताने का काम करता है। तो आप केवल इतना याद रखिएगा, रिलेशन बताने वाले जो भी वर्ड्स होंगे उनको हम प्रेपोजिशन के नाम से जानते हैं। जैसे एग्जाम्पल आप देखिए तब आपको चीज़ें क्लियर हो गई। जैसे मैंने कहा there is a book, ठीक है, ये सेंटेंस है there is a book on the table, ठीक है, ऑन द टेबल है। अब अगर सेंटेंस को आपने देखा कि there is a book on the table, तो इस सेंटेंस में आप प्रीपोजिशन को देखेंगे तो प्रीपोजिशन ऑन है, और ये ऑन प्रीपोजिशन है जो किसके पहले आया है, तो आप बोलेंगे सर टेबल के पहले आया है। और इस टेबल का रिलेशन किसके साथ है, तो आप बोलेंगे बुक के साथ। तो टेबल अपने आप में एक नाउन है और यहाँ पे बुक अपने आप में एक नाउन है। मतलब ये प्रीपोजिशन इस टेबल का संबंध यहाँ पे बुक के साथ बता रहा है। किसके साथ? तो यानी टेबल का रिलेशन जो है वो बुक के साथ है। ठीक, अगला अगर देखें, मैंने कहा I don't agree with you. अब यहाँ पे देखिए मैंने कहा I don't और यहाँ पे मैंने यूज कर दिया एग्री और फिर मैंने लिखा विद you. ठीक है, ये सेंटेंस हुआ I don't agree with you. अब अगर आप देखेंगे I don't agree with you तो विद क्या है, तो आपका जवाब होगा विद जो है एक प्रीपोजिशन है। अब ये प्रीपोजिशन किसके पहले आया है, तो जवाब होगा यू के पहले आया है। ठीक, जब यू के पहले आया है और इसके पहले क्या है, तो आप बोलेंगे एग्री। एग्री क्या है, तो आपका जवाब होगा ये वर्ब है। इसका मतलब ये निकला कि ये प्रीपोजिशन इस प्रोनाउन का रिलेशन इस वर्ब के साथ बता रहा है। किसके साथ, तो यहाँ पे वर्ब के साथ बताने का काम कर रहा है। होप करता हूँ इस पॉइंट को आप समझ गए होंगे। तो इसका मतलब इस प्रोनाउन का रिलेशन जो है इस वर्ब के साथ बताने के लिए यूज किया गया है। किसका, प्रीपोजिशन का। होप करता हूँ ये लाइन आपको क्लियर हो गई होगी। एक आध सेंटेंस और भी देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने कहा कि ही इज, ठीक है, ही इज अशेम्ड, ठीक है, he is ashamed of his conduct, ठीक है, यहाँ पे मैंने इसको यूज कर दिया, he is ashamed of his conduct, ashamed of his conduct. Conduct का मतलब होता है आचरण, कंडक्ट का मतलब आचरण होगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये क्या है, तो आप पाएंगे प्रीपोजिशन है, और ये किसके पहले आया है, तो आपका जवाब होगा कंडक्ट के पहले। और कंडक्ट क्या है इस सेंटेंस में, तो एज ए नाउन यूज किया गया है, ये क्या है, नाउन है। और वहीं पे आप देखेंगे तो ये प्रीपोजिशन का रिलेशन किसके साथ हो रहा है, अशेम्ड के साथ। अशेम्ड क्या है, तो आपका जवाब होगा एडजेक्टिव है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम प्रीपोजिशन की बात करेंगे तो प्रीपोजिशन का जो काम होता है वो रिलेशन बताने का काम करेगा। रिलेशन किसी भी वर्ड के साथ सेंटेंस बता सकता है, वो एडजेक्टिव हो सकता है, वो नाउन हो सकता है, वो प्रोनाउन हो सकता है, वो वर्ब भी हो सकता है। होप करता हूँ इतनी बात आपको बढ़िया से समझ में आ गई होगी, यहाँ तक किसी भी प्रकार के डाउट या कंफ्यूजन्स नहीं हुए होंगे। अगले की बात करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं आपको दिमाग में रखना है। इन जनरल, इन जनरल जो प्रीपोजिशन होता है, ठीक है, जनरली जो प्रीपोजिशन होता है तो प्रीपोजिशन के बाद, ठीक है, जनरली जो प्रीपोजिशन होगा, प्रीपोजिशन के बाद वर्ब जो होती है वो आईएनजी फॉर्म में यूज की जाती है इन्फिनेटिव की कंडीशन को छोड़ करके। तो ये preposition plus V plus ING के स्ट्रक्चर को मैंने लिख दिया। तो इसका मतलब जब भी अगर जनरली प्रीपोजिशन का आप यूज करेंगे तो प्रीपोजिशन के बाद वर्ब आईएनजी फॉर्म में होगी, और ये आईएनजी फॉर्म बोलते क्या है, तो आप इसको लिख सकते हैं जीरंड, ठीक है, इसको आप क्या बोलेंगे, जीरंड। और जीरंड जो होता है एक नाउन की तरह यूज किया जा सकता है किसी भी सेंटेंस में। और अगर किसी भी नाउन का फॉर्मेशन यानी वर्ब से हुआ हो तो उसको इंग्लिश में हम वर्बल नाउन के नाम से भी जानते हैं। इसका मतलब जीरंड को हम वर्बल नाउन भी कह सकते हैं। जैसे अगर मैंने सेंटेंस बोला, ठीक है, मैंने कहा ही इज, ही इज, ठीक है, he is okay fond of, ये देखिए he is fond of reading, ठीक है, रीडिंग। अब यहाँ पे मैंने लिखा नॉवेल्स, ठीक, he is fond of reading novels. इस सेंटेंस में अगर आप देखेंगे तो ऑफ के बाद क्या है, तो आप पाएँगे यहाँ पे रीडिंग की कंडीशन बन गई है। तो रीडिंग क्या है, यहाँ पे आईएनजी फॉर्म को यूज किया गया है, ये आईएनजी फॉर्म आ गया, यानी जीरंड कंडीशन में ये जीरंड का यूज किया जाएगा। ऑफ प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद वर्ब की कंडीशन बन गई, इसीलिए ये गिवन जो वर्ब होगी वो आईएनजी फॉर्म में यूज होना चाहिए, ठीक है। मुझे लगता है ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हाँ, अब इसी तरीके से मैंने कहा I am, ये देखिए I am not interested, not interested, ठीक है, I am not interested in playing, अब यहाँ पे लिख सकते हैं प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है, I am not interested in playing cricket. अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो I am not interested in playing cricket में तो ये इन क्या है, तो इन अगेन एक प्रीपोजिशन है, और इसके बाद प्ले को किसमें चेंज कर दिया गया है, प्लेइंग का। तो इसका मतलब प्रीपोजिशन जब भी आएगा उसके बाद अगर वर्ब की कंडीशन को आप रखना चाहते हैं तो वर्ब हमेशा आईएनजी फॉर्म में आना चाहिए। होप करता हूं ये पॉइंट आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा, यहां तक कोई डाउट या कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। आइए कुछ पॉइंट्स और भी समझ लेते हैं जो आपके प्रीपोजिशन से रिलेटेड हैं। प्रीपोजिशन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। मतलब जब आप इंटर कर रहे हो प्रीपोजिशन को बेहतर तरीके से पढ़ना, तो इसका मतलब ये है कि उन बेहतरीन सभी कॉन्सेप्ट को आपको जानना ज़रूरी है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। उन सभी कॉन्सेप्ट, उन सभी मेथड्स, उन सभी रूल्स को जानना एक ज़रूरी बन जाता है जहां से क्वेश्चन हमेशा बनते रहे हैं। आइए पहले प्रीपोजिशन में एक एक प्रीपोजिशन को मैं पढ़ाऊं। प्रीपोजिशन को पढ़ने से पहले हम कुछ प्रीपोजिशन से ही रिलेटेड और भी महत्वपूर्ण जानकारी या महत्वपूर्ण रूल्स को समझ लेते हैं। अगर वो रूल्स अप्लाई होते हैं तो जिस तरीके से मैं बताऊंगा उसी तरीके से आप सेंटेंस में अप्लाई करेंगे। आइए इसको देखते हैं। अब जनरली क्या होता है कि इन जनरल, ठीक है, इन जनरल जैसे एक वर्ड होता है हुम, ठीक है, ये हुम होता है, और इसी तरीके से विच होता है, ठीक है। तो जनरली ऐसे समझिएगा और एक वर्ड को आप दैट को भी ले सकते हैं, दैट को आप यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ प्रीपोजिशन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, बताने का प्रयास ये कर रहा हूँ कि जैसे हु होता है तो हु किसी भी सेंटेंस में एज ए सब्जेक्ट काम करेगा। कैसे काम करेगा? तो एज ए सब्जेक्ट काम करता है। इसी का अगर ऑब्जेक्टिव केस की हम बात करेंगे तो इसका ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा? हुम होगा। यानी इसका ऑब्जेक्ट का जो रूप होगा सब्जेक्टिव केस में हु होता है और इसी का ऑब्जेक्टिव केस क्या कहलाएगा? तो आपका जवाब होगा सर ऑब्जेक्टिव केस जो होगा वो हुम कहलाएगा। ठीक, लेकिन यहीं पे अगर हम विच की बात करें, विच और साथ ही साथ दैट की अगर हम बात करें तो इनके स्वरूप या इनके अपीयरेंस में किसी भी प्रकार के चेंजेस नहीं होते। इसका मतलब ये सब्जेक्ट की तरह भी काम करते हैं और ऑब्जेक्ट की तरह भी <coughs> सॉरी सब्जेक्ट की तरह भी काम करेंगे और साथ ही साथ ऑब्जेक्ट की तरह भी काम करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे ये सब्जेक्ट की तरह भी काम करेंगे और साथ ही साथ ये ऑब्जेक्ट की तरह भी काम करते हैं। अब ये जरूरी क्यों है भाई? सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हमें समझना क्यों जरूरी है? ये भी तो एक महत्वपूर्ण बन जाता है ना कि इंपॉर्टेंट बन जाएगा कि भाई सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट जरूरी क्या है। तो अभी मैं बताऊंगा कि अगर किसी भी सेंटेंस में जो रिलेटिव प्रोनाउन होता है ऑब्जेक्टिव केस में आया हो, तो ऐसी स्थिति में अगर हुम और विच की कंडीशन आए तो वो प्रीपोजिशन अगर सेंटेंस में आप यूज़ करना चाहते हैं इनके लिए, तो प्रीपोजिशन की जो यूजेस होंगे वो हमेशा इनके ठीक पहले आते हैं। वहीं पे अगर हम बात करेंगे दैट के साथ, तो दैट अगर ऑब्जेक्टिव केस में आया हो तो इससे रिलेटेड सेंटेंस में प्रीपोजिशन की जो पोजीशन होगी वो हमेशा सेंटेंस के अंत में आता है। इसलिए आपको हु और हुम, विच या दैट को जानना बहुत ज़रूरी है। आइए एक लाइन में समझ लेते हैं ऑब्जेक्टिव केस, है ना। जैसे मैंने कहा, मैंने कहा कि you are the boy, ठीक है, हुम I met, ठीक, यस्टरडे, ठीक है, ये मैंने लिखा। मैंने कहा कि you are the boy, you are the boy whom I met yesterday. इसी तरीके से मैंने कहा, ठीक, मैंने कहा this is the book, this is the book, this is the book which was, which was lying there, ठीक है, लाइंग there. ये मैंने एक सेंटेंस फिर से लिख दिया। अब इस सेंटेंस को आप ध्यान से देखना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप पाएंगे कि रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में क्या आया है, हुम, और यहाँ पे आप पाएंगे कि रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में क्या आया है, विच आया है, ठीक है। अब इसके बाद अगर देखिए वर्ब क्या है, वॉज है, और यहाँ पे आप पाएंगे कि वर्ब क्या है, मेट है, ठीक। अब पॉइंट ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि अगर रिलेटिव प्रोनाउन के बाद जो वर्ब आए, ठीक है, अगर रिलेटिव प्रोनाउन के बाद आप जो वर्ब यूज करते हैं वो रिलेटिव प्रोनाउन के एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग आए। एंटीसीडेंट का मतलब होता है कि वो नाउन या प्रोनाउन जो रिलेटिव प्रोनाउन के ठीक पहले यूज होता है। I repeat, वो नाउन या प्रोनाउन जो रिलेटिव प्रोनाउन के ठीक पहले यूज होता है उसी को एंटीसीडेंट या हिंदी में बोले तो पूर्ववर्ती कह सकते हैं। अब आप ऐसे याद रखिए, अगर पूर्ववर्ती या एंटीसीडेंट नहीं जानते तो बस एक लाइन समझिएगा कि रिलेटिव प्रोनाउन के बाद यूज होने वाली वर्ब अगर रिलेटिव प्रोनाउन के ठीक पहले यूज होने वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार आए तो समझ जाइएगा कि given relative pronoun subjective case में है, है ना। कैसे है? सब्जेक्टिव केस में। और वहीं पे आप रिलेटिव प्रोनाउन के बाद जो वर्ब आए, अगर रिलेटिव प्रोनाउन के ठीक पहले यूज होने वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार नहीं आती तो आप समझ जाइएगा कि रिलेटिव प्रोनाउन किस केस में है, तो जवाब होगा ऑब्जेक्टिव केस में। ठीक है, दूसरा तरीका ये होता है, अगर आप पहले वाले सेंटेंस को देखेंगे तो यहाँ पे मेट किसके लिए आया है, तो आपका जवाब होगा आई के लिए। यानी इस मेट का सब्जेक्ट क्या है, तो आप बोलेंगे सर आई है, तो इसका मतलब मेन सब्जेक्ट तो यहाँ पे आई बन गया ना। तो यहाँ पे जब इसके लिए सब्जेक्ट दिया है तो हमें सब्जेक्ट नहीं चाहिए, बल्कि हमें क्या चाहिए, ऑब्जेक्ट चाहिए। तो इसीलिए हुम क्या कहलाएगा, ऑब्जेक्ट। वहीं पर इस वॉज के लिए क्या चाहिए, तो आपका जवाब होगा इस वॉज के लिए सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट के रूप में क्या है, विच है। होप करता हूं ये सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस की कंडीशन आपको समझ में जरूर आ गई होगी। यहां तक आपको किसी भी प्रकार के कंफ्यूजन या डाउट नहीं हुए होंगे। सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव की मैं बात कर रहा हूं। अब बात आती है सेंटेंस के माध्यम से समझ लेते हैं। अगला एग्जाम्पल्स भी समझते हैं जो इंपॉर्टेंट है। अब समझिएगा, मैंने कहा कि अगर किसी भी सेंटेंस में रिलेटिव नाउन जैसे हुम की बात हो, है ना, यहाँ पे हुम ऑब्जेक्टिव केस में ही आएगा, और यहाँ पे विच, ठीक है, यहाँ पे इसकी भी मैं बात कर रहा हूँ ऑब्जेक्टिव केस में, ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस। तो अगर किसी भी सेंटेंस में हुम और विच ये ऑब्जेक्टिव केस में आए और इनके लिए आप प्रीपोजिशन का यूज करते हैं किसी भी सेंटेंस में, तो ऐसी स्थिति में आप हमेशा याद रखिएगा ये रिलेटिव प्रोनाउन है एग्जैक्टली। तो मैंने कहा कि अगर ये ऑब्जेक्टिव केस में आते हैं और इनके लिए सेंटेंस में प्रीपोजिशन आए तो प्रीपोजिशन की जो पोजीशन होगी सेंटेंस में वो हमेशा इनके ठीक पहले होगी। जैसे मैंने कहा ये देखिए, you are the, you are the, you are the, ठीक है, मैन। मैंने कहा you are the man about whom I was, I was talking, ठीक है, I was talking हो गया। अब इसको अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अबाउट क्या है, प्रीपोजिशन है, तो अबाउट इसके ठीक पहले आ गया है। इसी तरीके से मैंने कहा एक सेंटेंस और देखिए, मैंने कहा this is the, okay, house, this is the house, okay, in which, in which I lived, I lived, ठीक है, I lived. इसी तरीके से आप कह सकते हैं I don't remember the date, मैंने कहा I don't remember the date, है ना, रिमेंबर the date, ठीक, on which, on which he was he was आप कह सकते हैं यहाँ पे बोर्न। ये एक तीन सेंटेंस मैंने लिख दिए, इन तीनों को सेंटेंस को आइए कंक्लूड कर लेते हैं। मैंने कहा you are the man about whom I was talking, मतलब आप ही वो व्यक्ति हैं जिनके बारे में मैं बात कर रहा था। तो आप पाएंगे यहाँ पे हुम आया है, तो प्रेपोजिशन की जो कंडीशन है कहाँ है, इसके ठीक पहले है। वहीं पे आप देखेंगे यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस में क्या है, विच लिव्ड का सब्जेक्ट दिया है, तो इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट कहलाएगा। तो ऑब्जेक्ट की, ऑब्जेक्ट की कंडीशन में यहाँ पे आप पाएंगे कि प्रीपोजिशन जो है इसके ठीक पहले है, मतलब this is the house in which I lived होगा। इन क्या है, प्रीपोजिशन है, तो यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन के ठीक पहले आ गया है। अगला समझिएगा, मैंने कहा I don't remember the date, मुझे तारीख नहीं याद है जिस तारीख को उसका जन्म हुआ था या जिस दिन उसका जन्म हुआ था। यही तो आप कहना चाह रहे हैं, मतलब तारीख मुझे याद ही नहीं है जब उसका जन्म हुआ था। तो ऐसी स्थिति में अगेन आप पाएंगे कि विच के पहले क्या है, तो आप प्रीपोजिशन की कंडीशन को पा जाएंगे। तो I don't remember the date on which he was born, यही कंडीशन आपकी बन जाएगी। होप करता हूँ रिलेटिव प्रोनाउन की ये वाली कंडीशन जो प्रीपोजिशन की ऑब्जेक्टिव से, ऑब्जेक्टिव केस के रिलेटेड, अ, कंडीशन जो मैंने एक्सप्लेन किया ऑब्जेक्टिव केस से संबंधित, उसको आप समझ गए होंगे। ये किसके किसके लिए एप्लीकेबल होगा, तो ये केवल एप्लीकेबल है विच के साथ और साथ ही साथ हुम के साथ। अगले की बात करें तो अगला यहाँ पे आता है दैट, ठीक है। अगर कहीं भी मान लीजिए that objective case में हो, ठीक है, इसको आपको जानना है। अगर मान लीजिए दैट आपने यूज़ किया, ठीक, और दैट किस केस में आया हो, तो आपने बोला कि सर that जो है ऑब्जेक्टिव केस में है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपने दैट को ऑब्जेक्टिव केस में यूज़ कर दिया, ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव केस में आपने यूज़ कर दिया तो जो प्रीपोजिशन की पोजीशन होगी वो हमेशा सेंटेंस के अंत में होगी। I repeat, जैसे ही आपने दैट का यूज़ किया तो दैट से संबंधित जो भी वाक्य होगा, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में जो प्रीपोजिशन की पोजीशन होगी वो सेंटेंस के अंत में होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे कह सकते हैं, जैसे मैं एक्सप्लेन करूं, ठीक है, अगले पेज में इस चीज़ को मैं बता देता हूं। जैसे मैंने कहा, ठीक है, मैंने कहा this is the house, ये देखिए, this is the, this is the house, ठीक है, that I, ये देखिए, लिव्ड इन, ये हो गया। मैंने कहा this is the house that I lived in, मतलब यही घर है जिसमें मैं रहता था। तो यहाँ पे इनकी कंडीशन कहाँ पे आ गई है, तो सेंटेंस के अंत में। आपने कहा this is the house that I lived in, ये कंडीशन बन गई। उसी तरीके से है ना, मैंने कहा you are the man, you are the man, you are the man that I was talking about, that, ठीक है, I was, I was talking about, I was talking अबाउट की कंडीशन यहाँ पे बन गई। ये देखिए तो यहाँ पे भी प्रीपोजिशन की कंडीशन कहाँ आई? अंत में। तो you are the man that I was talking about, same condition. तो यानी दैट की कंडीशन जब भी आप बनेगी यानी सेंटेंस में, तो दैट से रिलेटेड सेंटेंस में जो प्रीपोजिशन होगा हमेशा सेंटेंस के अंत में होना चाहिए। होप करता हूँ ये लाइन और यहाँ तक कॉन्सेप्ट जो है जितने भी आपके एमटीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे मैंने उनको एक्सप्लेन किया, ठीक है, और ये आपको अच्छे से समझ में भी आए होंगे, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। अब बात आती है एक एक प्रीपोजिशन को हम बहुत अच्छे से समझेंगे। एक एक प्रीपोजिशन को इस तरीके से मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि आपको बढ़िया से समझ में आ जाए। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे प्रीपोजिशन को, तो नेक्स्ट पेज से हम शुरुआत करते हैं। इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशन के बारे में हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। अब जैसे इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशन के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो सबसे पहले मैं इन के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। इन, अगर आप इन की बात करेंगे तो जैसे इन की बात करते हैं तो इसमें बड़े स्थानों, बड़े स्थानों के नाम के पहले, ठीक है, बिग प्लेसेस की बात करते हैं, यानी आप कह सकते हैं बड़े स्थानों के नाम के साथ मतलब ये हुआ कि जैसे कंट्रीज हो गया, ठीक है, नेम ऑफ कंट्रीज हो गया, इसी तरीके से बिग सिटीज हो गया, बिग सिटीज हो गया, है ना, बिग सिटीज हो जाए, बड़े शहरों की बात हो जाए, बिग सिटीज हो जाए, ठीक है। अगर आप बड़े शहरों की बात कर लेते हैं, इसी तरीके से आप कैपिटल की बात करते हैं, है ना, कॉन्टिनेंट्स की बात करते हैं, तो कंट्रीज हो, बिग सिटीज हो, तो एक्सेट्रा, इन सभी के साथ आप किसका यूज कर देते हैं, तो आपका जवाब होगा इनका। कोई बड़ा महानगर है, मेट्रोपॉलिटन सिटीज है, बड़ा अगर शहर है, राजधानी है, महानगर है, देश है, कॉन्टिनेंट है, महाद्वीप है, तो जब भी आप इनकी बात करेंगे तो इनके साथ एक ही कंडीशन बनेगी, यानी आप हमेशा इनको फॉलो करेंगे। मुझे लगता है इतनी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, यहाँ तक कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। अगले की बात करते हैं, ठीक है। अगला अगर इसी से रिलेटेड देखेंगे तो जनरली यहाँ पे मे के सेंस में हम यूज करते हैं, और जब मैं बात करता हूँ मे के सेंस में तो ये यहाँ पे इनक्लोज्ड है ना, इनक्लोज्ड प्लेस को डिनोट करेगा, ठीक। यहाँ पे ये किसको डिनोट करेगा, इनक्लोज्ड प्लेस को। अच्छा, इनक्लोज्ड प्लेस की जब मैं बात करता हूँ तो इनक्लोज्ड प्लेस का मतलब ये हुआ कि जैसे मैं अगर कमरे के अंदर इस समय पढ़ा रहा हूँ तो इसका मतलब है कि यानी सरफेस से ढका हुआ हूँ, या एक प्रकार से ये कहें मेरे ऊपर छत है, है ना, दीवार है। तो अगर कोई चीज़ किसी चीज़ के अंदर मौजूद हो, यानी अगर कोई व्यक्ति हो या फिर कोई वस्तु हो, वो किसी चीज़ के अंदर मौजूद हो, जैसे मेरे जेब में अगर कुछ पैसे हों तो इसका मतलब जेब के अंदर होंगे, है ना। जैसे कोई व्यक्ति है वो कार में बैठा हुआ है तो कार के अंदर होगा। अब बोलिए, इसी तरीके से कोई व्यक्ति घर में है तो घर के अंदर होगा, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी किसी भी सेंटेंस में आप इनक्लोज्ड प्लेस को डिनोट करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में भी आप इनका यूज करेंगे। ये तो बात हो गई इनकी कंडीशन। अगला देखते हैं और क्या हो सकता है। जो दिन के बड़े हिस्से होते हैं, दिन के बड़े हिस्से होते हैं, जैसे आप बोलते हैं इन द मॉर्निंग, ये देखिए आप बोलते हैं इन द मॉर्निंग हो गया, ये दिन के बड़े हिस्से हो गए, तो इन द मॉर्निंग आप बोलते हैं। इसी तरीके से आप इन द नाइट का यूज कर देते हैं, इन द नाइट आप यूज करते हैं, इन द नाइट हो गया। इसी तरीके से आप बोलते हैं इन द इवनिंग, ये इन द इवनिंग का आप यूज कर दे रहे हैं। तो मैं यहाँ पे सारी चीज़ों को लिखे दे रहा हूँ, ठीक है। इन द इवनिंग की बात हो गई। इसी तरीके से आप यूज कर सकते हैं in the night, in the night की आप बात करते हैं, ठीक है। अभी at night in the night में आपको डिफरेंस भी बताऊंगा। तो इसका मतलब जो दिन के बड़े हिस्से होते हैं, जैसे सुबह है तो सुबह आप चाहे आप सात बजे बोलिए, आठ बजे बोलिए, छः बजे बोलिए, दस बजे बोलिए, नौ बजे बोलिए, तो इसका मतलब ये कहीं ना कहीं दिन के बड़े हिस्से को डिनोट करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे आपने बोला in the morning, in the evening, in the night, in the afternoon, ये सब कंडीशन आपने पुट इन कर दिया। वहीं पे अगले की बात करते हैं। मान लीजिए किसी भी सेंटेंस में आप मंथ का नाम लेना चाहते हैं, मंथ हो गया। इसी तरीके से ईयर आप बोलना चाहते हैं, ईयर। इसी तरीके से आप डिकेड बोलना चाहते हैं, डिकेड। इसी तरीके से आप सेंचुरी बोलना चाहते हैं, ठीक है, सेंचुरी। आप इसी तरीके से किसी भी सीजन का नाम बताना चाहते हैं। इसी तरीके से आप एज बताना चाहते हैं। एज यहाँ उम्र नहीं है बल्कि युग या समय एक काल से है, ठीक है। हाँ, जैसे आप विक्टोरियन एज बोलते हैं, एलिजाबेथन एज बोलते हैं, तो यह काल या युग ये है ना, यह अवधि को डिनोट करने का काम करते हैं। यानी अगर आप किसी भी महीने का नाम बताते हैं, आपने जनवरी बोल दिया तो इन जनवरी होगा, आप अप्रैल बोल दिए तो इन अप्रैल बोलेंगे, आपने 2005 बोला तो इन 2005 हो जाएगा, 2022 हो जाएगा। इसी तरीके से इन नाइन्टीज़ आप बोलते हैं, 90 के दशक में, है ना। इसी तरीके से आप 80 के दशक में यूज करते हैं, तो दशक का मतलब होता है 10 वर्ष। तो अगर किसी भी सेंटेंस में डिकेड की बात की जाए तो डिकेड के लिए भी हम इन का यूज करते हैं। वहीं पे अगर शताब्दी की बात करते हैं तो शताब्दी यानी 100 वर्ष की बात करते हैं। जैसे एटीन्थ सेंचुरी आप बोलते हैं, नाइनटीन्थ सेंचुरी आप बोलते हैं, सेवनटीन्थ सेंचुरी बोलते हैं। तो अगर किसी भी सेंटेंस में आप शताब्दी की बात करें तो शताब्दी की स्थिति में भी वहां पे इनकी बात रख दी जाएगी, है ना। ये पॉइंट आपको दिमाग में रख लेना है कि कहीं भी अगर शताब्दी हो, इन द एटीन्थ सेंचुरी आप बोलते हैं, इन द नाइनटीन्थ सेंचुरी बोलते हैं, in the sixteen century, fourteen century, तो जब यहाँ पे शताब्दी की बात हो तो शताब्दी का अर्थ देने के लिए आप प्रत्येक दशा में इनको आप रखेंगे। उसी तरीके से सीजन कोई भी आप ले लीजिए, ऋतुओं होती हैं तो ऋतुओं के साथ अगर आप रखना चाहते हैं, चाहे जिस भी आप ले लीजिए, कोई भी आप ऋतु का नाम ले लेते हैं तो उसके साथ भी आप इनको यूज़ करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे एज का मतलब यहाँ पे युग है, मैंने ऑलरेडी बता दिया। जैसे आप आइस एज बोलते हैं तो इन द आइस एज बोलेंगे, विक्टोरियन एज आप बोलते हैं, इन द विक्टोरियन एज हो गया, एलिजाबेथन एज हो गया, इसी तरीके से इन द एलिजाबेथन एज। तो कहने का मतलब जब भी युग या काल की बात होती है तो वहाँ पे भी आप इनको प्रेफर करते हैं। मुझे लगता है इतनी बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये हो गया, ठीक है। यहाँ तक कोई भी डाउट या कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये चीज़ आपने अच्छे से कंक्लूड भी कर लिया होगा। अब इसी तरीके से अगर हम अगले पॉइंट्स की बात करते हैं, ठीक है, जैसे कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने कहा, ठीक है, मैंने कहा these okay plays were written, ये देखिए these plays were written, आप कह सकते हैं these plays were written in the in the okay sixteenth century, sixteenth okay century, ये मैंने यूज कर दिया सेंचुरी, ठीक है। मैंने कहा कि these plays were written in the sixteenth century, तो यहाँ पे किसकी कंडीशन बनी, इन की हो गई। उसी तरीके से आपने बोला, ठीक है, हाँ, why are you, why are you, okay, why are you attending, attending, मैंने कहा why are you attending this meeting, this meeting, meeting, ठीक है। अब मैंने कहा in the night, in the, in the night, ये हो गया। मैंने कहा why are you attending this meeting in the night हो गया। यानी यहाँ पे आप देखेंगे why are you attending this meeting in the night का आपने यूज़ किया, तो इसका मतलब क्या है, ये कंडीशन यहाँ पे रख दी गई है, इन द नाइट हो गया, इनकी कंडीशन यहाँ पे बन गई है। होप करता हूँ ये लाइन आपको समझ में ज़रूर आ गई होगी कि यहाँ पे किसका यूज़ किया गया है, इन वाली कंडीशन आ जाएगी। वहीं पे अगर अगले की बात करते हैं, जैसे कुछ एग्जाम्पल देख लीजिए। मैंने कहा I have, I have okay some money, I have some money, ठीक है, I have some money in my pocket, in my, ठीक है, पॉकेट। अब I have some money in my pocket मैंने बोला, तो यहाँ पे किसकी कंडीशन है, तो आपका जवाब होगा इन इनक्लोज प्लेस की बात हो रही है। मैंने कहा, ठीक है, हाँ, मैंने कहा the G twenty okay summit, summit will take place, will take place okay in Delhi, in Delhi, ये हो गया। मतलब जो जी ट्वेंटी समिट है वो कहाँ पे आयोजन किया जाएगा या कहाँ पे होगा, तो आपका जवाब हो गया यहाँ पे इनकी कंडीशन, अर्थात दिल्ली में होगा। मैंने कहा the G twenty summit will take place in Delhi, ये कंडीशन यहाँ पे बन जाएगी। तो होप करता हूँ ये चीज़ आप समझ पा रहे होंगे, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन या डाउट नहीं बन रही होगी, आपने सारी चीज़ों को बढ़िया से समझ भी लिया होगा। ये इनफ एग्जाम्पल्स हैं समझने के लिए, है ना, ये समझने के लिए पर्याप्त है, ठीक। इन द मॉर्निंग वगैरह के एग्जाम्पल हो ही गया, ये इन द नाइट है, से डिकेड हो गया। तो इस सभी को अगर कहीं भी आप सेंटेंस में डिनोट करना चाहते हैं तो आप इन्हीं यूज़ करेंगे। अगले की अगर बात कर लेते हैं और कंडीशंस देख लें, जैसे अगर मैं एक्सप्लेन करूं एट के बारे में, ठीक है। अब यहीं पर बात आती है एट के बारे में। एट जब भी आप बात करेंगे तो यहाँ पे छोटे स्थानों के नाम के साथ, यानी अगर आप कहीं ने विलेज को देखा, अगर आप नेम ऑफ विलेज को देखते हैं, विलेज हो गया है ना। इसी तरीके से अगर आप टाउन की बात करते हैं, टाउन, इसी तरीके से स्मॉल सिटीज़ की बात करते हैं, जो छोटे-छोटे शहर होते हैं, तो स्मॉल सिटीज़ की अगर आप बात करें, इसी तरीके से आप यहाँ पे स्मॉल सिटीज़ की बात आपने कर दी, टाउन की, नेम ऑफ स्ट्रीट्स की अगर आपने बात कर दी है ना, कोई गली है तो गली का नाम अगर दिया गया है तो उनके साथ भी आप आवश्यकता अनुसार एट को यूज़ कर सकते हैं। यानी जितने भी छोटे, आ, जगह के नाम होते हैं, चाहे गांव का नाम आप रख दें, किसी भी टाउन का नाम आप रखना चाहते हैं, किसी भी स्मॉल सिटीज़ का नाम रखना चाहते हैं, कोई भी सड़क है उसका नाम रखना चाहते हैं, तो अगर इन सभी कंडीशंस को आप किसी भी सेंटेंस में डिनोट करना चाहते हैं तो आप हमेशा एट की स्थिति को फॉलो करेंगे। एट के और क्या हो सकता है, एट की और स्थिति देखें तो पॉइंट ऑफ प्लेस के लिए होता है, पॉइंट ऑफ प्लेस। अब जब मैं बात करता हूँ पॉइंट ऑफ प्लेस तो इसका अर्थ क्या होता है? पॉइंट ऑफ प्लेस से तात्पर्य होता है कि अगर कोई निश्चित स्थान को आप दर्शाना चाहते हैं, निश्चित स्थान बिंदु। अब ये क्या हुआ, जब भी हम बात करेंगे निश्चित स्थान बिंदु तो इसका मतलब होता है एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ प्लेस आप बोल रहे हैं। जैसे मैं बोलता हूँ, मैंने कहा कि भाई, अ, आपने बोल दिया एयरपोर्ट, ठीक है, एयरपोर्ट एक पर्टिकुलर जगह है कि नहीं, तो आप बोलेंगे हाँ। मैंने कहा एट द एयरपोर्ट। अगर आप बोलें चौराहे, ये क्रॉस रोड्स की आप बात करते हैं तो एट द क्रॉस रोड्स आप बोलेंगे, बिल्कुल। रेलवे स्टेशन है तो एट द रेलवे स्टेशन। इसी तरीके से आप कॉलेज यूज करते हैं तो at college, university at university, restaurant at the restaurant. तो कहने का मतलब ये हुआ कि जहां पे भी निश्चित स्थान बिंदु के बारे में पता चले, जहां पे भी आप पॉइंट ऑफ प्लेस को डिनोट करना चाहते हैं, तो पॉइंट ऑफ प्लेस जब भी सेंटेंस में आएगा तो एक ही प्रीपोजिशन आपकी मदद करेगा और वो प्रीपोजिशन होगा एट। जैसे मैं ब्रैकेट में कुछ लिख ही दे रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। जैसे आप कहते हैं एट द स्टेशन, ये देखिए एट द स्टेशन आपने बोला। अब ये एट द स्टेशन बोला, ये क्या है, स्टेशन पॉइंट ऑफ प्लेस है। इसी तरीके से आप बोलते हैं एट द रेस्टोरेंट, ये है ना, एट द रेस्टोरेंट हो गया। इसी तरीके से आप बोल सकते हैं at the cross roads, at the cross roads हो गया, ठीक है, एट द क्रॉस रोड्स हो गया, एक्सेट्रा। मतलब जब भी आप किसी भी सेंटेंस में पॉइंट ऑफ प्लेस को डिनोट करेंगे तो पॉइंट ऑफ प्लेस के साथ हमेशा क्या आएगा, तो जवाब मिलेगा, वहां पे एट की स्थिति रख दी जाएगी। अगले की बात करते हैं, यहाँ पे पॉइंट ऑफ प्लेस के अलावा देखें तो और क्या हो सकता है, आवर के साथ होता है। यानी जब भी आप घंटों की बात करते हैं तो जैसे आप बोलते हैं एट नाइन ओ क्लॉक, एट नाइन ओ क्लॉक आपने बोला। इसी तरीके से आप बोलते हैं एट थ्री पी एम, एट थ्री पी एम आप बोल सकते हैं। इसी तरीके से आप बोल सकते हैं एट फाइव ए एम हो सकता है, फाइव ए एम एक्सेट्रा का मैंने यूज़ कर दिया। कहने का मतलब ये निकला कि अगर किसी भी सेंटेंस में आप आवर को डिनोट करना चाहते हैं, किसी भी सेंटेंस में आप आवर की बात करेंगे तो आवर के लिए क्या आएगा, तो आवर के लिए एक ही शब्द है अपने पास, यानी यहाँ पे एट की कंडीशन बन जाएगी। जितनी भी बात मैंने बताई यहाँ तक किसी भी प्रकार के कन्फ्यूजन या डाउट नहीं होना चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि मैंने सारी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। और क्या हो सकते हैं भाई, ये तो आपने समझ लिया कि आवर होगा, सात बज के दस मिनट हो, सात बज के पंद्रह मिनट हो, नौ बजे हो, दस बजे हो, बारह बजे हो, एक बजे हो, अगर कहीं भी आप आवर की बात करेंगे तो आवर के लिए प्रत्येक दशा में एट की कंडीशन यहाँ पे बन जाएगी। और क्या स्थिति हो सकती है उनके बारे में भी एक आध दो देख ही लेते हैं। जैसे आप देखते हैं मॉर्निंग में ही छोटे हिस्से होते हैं, जैसे भोर का समय हो, है ना, मध्य दोपहर का समय हो, मध्य रात का समय हो, तो उसके लिए भी आप एट का यूज़ करते हैं। तो आप बोल सकते हैं एट मिड नाइट, आप लिख सकते हैं एट मिड नाइट का आप यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से आप बोल सकते हैं एट नून, ये देखें आप यहाँ पे एट नून की कंडीशन रख सकते हैं। और क्या हो सकता है, आप इसी तरीके से एट डस्क का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, संध्या का समय होता है जब अंधेरा होने वाला होता है। एट ट्विलाइट आप बोलते हैं, एट ट्विलाइट भी आप बोलते हैं, ये हो गया। तो एट ट्विलाइट के साथ भी आप यूज़ करते हैं। इसी तरीके से एट डॉन का यूज़ किया जाता है, यानी डी ए डब्ल्यू एन है, डी ए डब्ल्यू एन, इसे भोर का समय कहा जाता है, यानी सुबह होने वाली हो, उजाला होने वाला हो, उसका ठीक पहले जब अंधेरा होता है हल्का हल्का, तो उसी के टाइम को हम क्या यूज़ करते हैं, डॉन। मिडनाइट मध्यरात्रि होती है, ये दोपहर का समय होता है। इसी तरीके से डस्क जब बोलते हैं तो डस्क या ट्विलाइट की जब बात करेंगे तो अंधेरा होने वाला हो उसके ठीक पहले का जो समय होता है शाम का, उसी को हम एट डस्क या फिर ट्विलाइट के नाम से जानते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आपको दिमाग में रखना है, स्पेशली किससे रिलेटेड है तो आप बोलेंगे सर एट से रिलेटेड है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल दे देते हैं, मैंने कहा, ठीक है, मैंने कहा the meeting, the meeting okay will take place, will the meeting will take place, take place, the meeting will take place, आप बोलेंगे एट नाइन पी एम, ठीक है, the meeting will take place at nine P M. यहाँ पे आप पाएंगे एट की कंडीशन आ गई है। इसी तरीके से, ठीक है, हाँ मैंने कहा आई शैल, आई शैल, यहाँ पे आप लिख लेंगे I shall meet you, meet you at the bus stop, at the, ठीक है, बस स्टॉप, बस स्टॉप आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। I will, I shall meet you at the bus stop, यहाँ पे पॉइंट ऑफ प्लेस की बात हो रही है, ठीक है। और क्या हो सकता है, और भी कंडीशंस को देख लेते हैं कि भाई ये पॉइंट ऑफ प्लेस हो गया। फिर इसी तरीके से नेक्स्ट एग्जांपल को अगर हम देखें, जैसे अगले की बात करें, मैंने कहा they are going to, they are going to, okay, they are going to, to launch, they are going to launch their, okay, projects, ठीक है। अब लिख सकते हैं आप एट, अब कोई छोटा सा जगह मैं लिख दे रहा हूँ, जैसे मैंने कहा शंकरगढ़, ठीक है, यहाँ पे मैंने यूज कर दिया शंकरगढ़। तो इसका मतलब क्या निकला, they are going to launch their project at Shankargarh. ये छोटे जगह का नाम है, यहाँ पे आप पाएँगे कि यहाँ पे एट आ गया है और यहाँ एट के बाद क्या है, शंकरगढ़। तो इसका मतलब छोटे जगहों के नाम यहाँ पे बात की गई है। अगला क्या हो सकता है भाई, यहाँ तक तो एट की कंडीशन हो गई, और क्या प्रीपोजिशंस हैं। तो अब बात करते हैं, जैसे यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ बिटवीन के बारे में, ठीक है। जैसे बिटवीन को आप देख लीजिए, अगर हम बिटवीन की बात करें, ठीक है, बिटवीन किसके लिए होता है, तो आप बोलेंगे फॉर टू पर्सन्स और थिंग्स। यहाँ पे आप लिख सकते हैं फॉर टू पर्सन्स, ठीक है, फॉर टू पर्सन्स, या फिर आप थिंग्स की बात करेंगे, है ना, फॉर टू पर्सन्स या थिंग्स। इसका मतलब ये हुआ बीच का अर्थ भाव, बीच का भाव देने के लिए इसका जब भी किसी भी सेंटेंस में आप यूज करते हैं तो इसका हमेशा यूज दो व्यक्तियों या फिर वस्तुओं के लिए किया जाता है। अब बिटवीन के साथ और भी कुछ कंडीशंस हैं, जैसे अगर आप किसी भी सेंटेंस में बिटवीन का यूज करते हैं तो बिटवीन के साथ क्या आएगा, तो जवाब बनेगा बिटवीन हमेशा अपने साथ एंड लेता है, ठीक है, बिटवीन के साथ यहाँ पे एंड की कंडीशन बनेगी। दूसरी बात की अगर हम बात करें, जैसे अगर बिटवीन कहीं आता है, ठीक है, तो कई बार इससे भी क्वेश्चन बने हैं इसीलिए जानते हैं, लेकिन फिर भी लिखे दे रहा हूं। बिटवीन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस की स्थिति बनेगी, ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस, या फिर आप, आप ऐसे समझ लीजिए, मैं इसको बड़े फॉर्म में बता देता हूं। अगर कहीं भी प्रीपोजिशन आए, आप लिख सकते हैं नोट लिख के या स्टार मार्क जो भी मन हो। अगर आपने किसी भी सेंटेंस में प्रीपोजिशन का यूज किया, ठीक है, तो प्रीपोजिशन के बाद चाहे आपने नाउन का यूज किया हो या फिर आपने प्रोनाउन का यूज किया हो, ठीक है, अगर आपने प्रीपोजिशन यूज किया और प्रोनाउन, या चाहे आप नाउन का यूज किए हो या फिर आप प्रोनाउन का यूज कर दें, डजेंट मैटर, ये जो गिवन नाउन या प्रोनाउन होंगे ये हमेशा इसके ऑब्जेक्ट कहलाएँगे। क्या होंगे, ये ऑब्जेक्ट कहलाएँगे, ये हमेशा याद रखिएगा। यानी उस प्रीपोजिशन के, इस प्रीपोजिशन के ये क्या कहलाएँगे, तो ये ऑब्जेक्ट कहलाएँगे। या यूँ कहें कि चाहे नाउन की बात हो या फिर प्रोनाउन की बात हो, वो हमेशा ऑब्जेक्टिव केस में ही आना चाहिए। हर दशा में ऑब्जेक्टिव केस की कंडीशन बन जाएगी। ये आपको पॉइंट दिमाग पे रख लेना है। जैसे एक चीज मैं यहाँ पे एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे मैंने कहा, ठीक, मैंने कहा वाई आर आर यू, ठीक है, creating, why are you creating, मैंने कहा दिस इशू, ठीक, दिस इशू, अब यहाँ पे दिस इशू बिटवीन, यहाँ पे बिटवीन, अब लिख सकते हैं ठीक है, राघव एंड, ठीक है, एंड, और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि मैंने कहा why are you creating this issue, okay, यहाँ पे राघव होना चाहिए तो इसको आप लिख लीजिए राघव, ठीक है। तो यहाँ पे राघव हो गया है और फिर मैंने यहाँ पे लिखा एंड और यहाँ पे मैंने लिख दिया आई, ठीक है। मैंने कहा कि why are you creating this issue between Raghav and I, इसका मतलब है इस इशू को राघव और मेरे बीच क्यों क्रिएट कर रहे हो। अब इस सेंटेंस को अगर आप देखेंगे तो आपको तुरंत लगेगा सर बिटवीन आया है, ठीक है, बिटवीन के साथ क्या आना चाहिए, एंड आना चाहिए, ये आया है, दो के लिए है, दो के लिए बात की भी गई है राघव एंड आई की, लेकिन राघव एंड आई के स्थान पे राघव एंड मी वाली स्थिति बनेगी। यहाँ पे आई को ना यूज करके आप यूज करेंगे मी का। वजह क्या है, क्योंकि अभी मैंने बताया कि प्रीपोजिशन के बाद नाउन या प्रोनाउन किस केस में होगा, ऑब्जेक्टिव केस। यहाँ पे आई क्या है, सब्जेक्टिव केस, तो इसका ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा, आप बोलेंगे मी होगा। होप करता हूं ये लाइन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हाँ, मैंने कहा, ठीक, मैंने कहा he came, he came and, and sat between, between, ठीक है, he came and sat between Anuj, Anuj and Ankit. ये देखिए वो आया और किसके किसके बीच बैठ गया, तो जवाब होगा he came and sat between Anuj and Ankit. ये इनकी बात हो रही है। इसका मतलब यहाँ पे है कि ये इस कंडीशन को देखेंगे तो बिटवीन यहाँ पे आया है और बिटवीन के साथ मैंने एंड की कंडीशन को रख दिया। होप करता हूँ ये पॉइंट आपको समझ में जरूर आ गया होगा। अगले की बात करते हैं, एक वर्ड होता है अमंग, ठीक है, एक यहाँ पे होता है अमंग, और इसी तरीके से आप यूज करते हैं अमंगस्ट, ठीक है। तो जनरली क्या होता है, जैसे हम अमंग और अमंगस्ट की बात करेंगे तो इसका यूज हमेशा दो से अधिक के लिए होता है। तो आप लिख सकते हैं फॉर मोर देन, ठीक है, फॉर मोर देन, ठीक, यहाँ पे लिख सकते हैं टू, फिर लिख सकते हैं पर्सन्स, यहाँ पे पर्सन्स, फिर इसी तरीके से for more than two persons, ठीक है। मैंने कहा for more than two persons या थिंग्स एक्सेट्रा, यहाँ पे थिंग्स और यहाँ पे एक्सेट्रा की कंडीशन मैंने रख दी। इसका मतलब यह है कि जब भी आप यूज करेंगे अमंग या अमंग्स का, तो इसका यूज किसके लिए होगा, तो दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के बीच किया जाएगा। यहीं पे अगर आप देखेंगे एक चीज और जो आपको दिमाग पे रखना है कि जैसे अगर किसी भी सेंटेंस में जनरली आप चाहे अमंग का यूज करिए या फिर आप अमंग्स का, कोई भी फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर मान लीजिए दोनों विकल्प दे दिए गए हों, अमंग भी आ जाए और अमंग्स भी आ जाए, तो ऐसी स्थिति में प्रेफरेंस किसको दिया जाएगा? बात तो ये भी बन जाती है कि भाई हम किसको यूज़ करेंगे। तो हमेशा इस बात का ख्याल रखिएगा कि जब भी अमंग्स की कंडीशन बनेगी, मैं लिखे दे रहा हूँ यहाँ पे अमंग्स की अगर हम कंडीशन की बात करेंगे तो word beginning with a vowel sound, या लिख सकते हैं कि वर्ड, ठीक है, बिगिनिंग, बिगिनिंग यहाँ पे विद a vowel sound, vowel, और यहाँ पे मैंने यूज कर दिया साउंड, ठीक, ये मैंने यूज कर दिया। अब एमंग्स की जब भी बात करेंगे तो इसका मतलब ये हुआ, word beginning with vowel sound का मतलब ये होगा कि आप एमंग्स तभी यूज करेंगे कि जब इसके बाद वाला जो शब्द होगा उसका साउंड कैसा होगा, वॉवेल जैसा होगा। जैसे अगर आप देखेंगे, आप लिख सकते हैं अमंगस्ट अस, ये देखिए अमंगस्ट, आप अस लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं अमंगस्ट आवर फ्रेंड्स, आप ऐसे लिख सकते हैं कि अमंगस्ट आवर फ्रेंड्स, अमंगस्ट और यहाँ पे आवर फ्रेंड्स ये लिख सकते हैं, आवर, ठीक, फ्रेंड्स ये आपने लिख दिया। तो इसका मतलब क्या निकला कि यहाँ पे अमंगस्ट आप यूज करेंगे तब जनरली नहीं आएगा, आप कुछ भी यूज कर दीजिए। जैसे एक सेंटेंस मैंने बोला, फॉर एग्जाम्पल ऐसे समझिएगा, एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। इन जनरल मैंने कहा, मैंने कहा प्लीज डोंट, ठीक है, क्रिएट, ठीक है, प्लीज डोंट, ठीक है, सॉरी सॉरी, हाँ, मैंने कहा please don't raise, okay, raise, okay, any matter, मैंने कहा please don't raise any matter. अब यहां पे मैंने कहा कि please don't raise any matter, ठीक है, डैश आवर फ्रेंड्स, ये हो गया, ठीक है। अब मैं आपको ऑप्शन दे करके अगर कहूं, मैंने कहा प्लीज डोंट रेज, ठीक है, any matter dash our friends, तो अगर ऑप्शन दे दूं कि भाई अमंग भी है, अमंग भी है, और इसी तरीके से अमंग्स भी है, ठीक है, यहाँ पे अमंग्स भी आ जाए। इसी तरीके से आपने बिटवीन का यूज कर दिया, बिटवीन, और फिर इसी तरीके से डी मैंने कर दिया नन। मान लीजिए ऐसे सेंटेंस आ जाएं, ठीक है, फिलर्स के रूप में, तो आप कैसे इनको फेस करेंगे? तो सिंपल सी बात है, आप यहाँ पे अमंग को हटा दीजिए, तब आप चूज कर लेंगे अमंग्स को। क्यों? क्योंकि इसका जो साउंड है, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है, वो साउंड कैसा है, वोवेल जैसा। आर फ्रेंड्स की बात हो रही है तो इसका मतलब यहाँ पे, आ, यहाँ पे अमंग्स की कंडीशन बन जाएगी। होप करता हूँ ये लाइन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। जनरली आप चाहे जिसका यूज़ करिए, यानी एमंग और एमंग्स दोनों आ सकता है, लेकिन अगर विकल्प में दोनों मौजूद हों तो तब आप साउंड को देखिएगा, तब आप किसको देखेंगे, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाएगी कि वहाँ पे साउंड की कंडीशन को अवश्य देखा जाएगा। होप करता हूँ ये लाइन आपको बढ़िया से समझ में आ गई होगी, यहाँ तक कोई भी कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। अगला देखते हैं, जैसे अब समझिएगा, एक वर्ड होता है बिफोर, ठीक है, बिफोर, और इसी तरीके से एक वर्ड होता है in front of, in front of, ठीक है, इन फ्रंट ऑफ। बिफोर जो होता है व्यक्ति के सामने, आप लिख सकते हैं व्यक्ति के सामने, व्यक्ति के सामने के अर्थ में यूज होता है, ठीक है। यहीं पे अगर हम इन फ्रंट ऑफ की बात करते हैं तो ये वस्तु के सामने का सेंस देता है, वस्तु के ठीक है, सामने का अर्थ देता है। मैंने क्या बोला कि अगर बिफोर की बात करेंगे तो व्यक्ति के सामने का अर्थ देगा और वहीं पे इन फ्रंट ऑफ की बात करेंगे तो वस्तु के सामने का भाव प्रकट करेगा। दूसरा और सरल शब्दों में अगर देखें तो बिफोर के बाद, यानी बिफोर के बाद जो स्थिति बनेगी वो पर्सन होगा। बिफोर के बाद क्या आएगा तो आपका जवाब होगा यहाँ पे पर्सन की स्थिति बनेगी। वहीं पे अगर आप इन फ्रंट ऑफ की बात करते हैं, ठीक है, अगर आप इन फ्रंट ऑफ की बात करेंगे तो इसके बाद हमेशा थिंग की स्थिति बन जाएगी। ठीक, ये यहाँ पे थिंग वाली कंडीशन बनेगी। ठीक, जैसे मैंने कहा, मैंने कहा ही पार्क्ड, ही पार्क्ड, ठीक, हिज ओके कार, ठीक है, in front of, in front of, in front of the gate, ठीक है, द गेट, आप इसको लिख लीजिए, in front of the gate condition हो गई। मैंने यहाँ पे बोला he parked his car in front of the gate, मतलब उसने अपनी कार को कहाँ पे पार्क किया, in front of the gate, यानी गेट के सामने की स्थिति को यहाँ पे रखा गया है। इसी तरीके से है ना, आप कहते हैं he came and sat before me, he came, वो आया और मेरे सामने बैठ गया, ही केम एंड सैट, ठीक है, ही केम एंड सैट, तो आप बोल सकते हैं बिफोर मी, ठीक है, बिफोर मी, ये हो गया। यहाँ पे आप देखेंगे तो पर्सन की कंडीशन बन गई है। तो होप करता हूँ ये लाइन आपको बढ़िया से समझ में ज़रूर आ गया होगा, यहाँ तक किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आई होगी। ठीक, एक आध एग्जाम्पल आप चाहते हैं तो और दे देता हूँ। जैसे मैंने कहा, ठीक, हाँ, जैसे मैंने कहा, मैंने कहा why are you, are you, ठीक है, वाई आर यू सिटिंग, ठीक है, sitting before Anuj, before Anuj, ये हो गया। Why are you sitting before Anuj, ये वस्तु की है, यानी व्यक्ति के सामने है। मैंने कहा why are you sitting before Anuj, मतलब अनुज के सामने क्यों बैठे हुए हो। मैंने कहा देयर इज अ, आप कह सकते हैं there is a big tree, आप लिख सकते हैं there is a big tree, ठीक है, there is a big tree, ठीक। अब यहाँ पे इन फ्रंट ऑफ की कंडीशन रख दीजिए, इन फ्रंट ऑफ आप लिख सकते हैं in front of my house, my house. ये देखिए यहाँ पे अगर सेंटेंस देखेंगे तो मैंने कहा there is a big tree, there is a big tree in front of my house, इसका मतलब मेरे घर के सामने एक बड़ा सा पेड़ है, इन फ्रंट ऑफ। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जब भी आप ये कंडीशंस को कहीं भी सेंटेंस में रखते हैं तो आप इस बात का ख्याल रखें कि बिफोर का मतलब होता है पर्सन के लिए आएगा, इन फ्रंट ऑफ हमेशा ऑब्जेक्ट ये वस्तु के लिए आएगा। होप करता हूँ ये सेशन आपको बढ़िया लगा होगा। अगले सेशन में जो बचे हुए कॉन्सेप्ट्स होंगे उन बचे हुए कॉन्सेप्ट को मैं वाइंड अप करूँगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।